गुड मॉर्निंग सभी को, welcome to way to success. आज है 21 नवंबर। 21 नवंबर से रिलेटेड करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, आज हम उन सभी को वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम जी ट्वेंटी के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। हाल ही में वनडे विश्व कप 2023 का player of the tournament award किसे मिला? आपके ऑप्शन है A Virat Kohli, B Rohit Sharma, C Mohammed Shami, D इनमें से कोई नहीं। तो फोटो को देखकर आपने अंदाज़ा लगा ही लिया होगा। इसका सही उत्तर है ए विराट कोहली। जानते हैं आईसीसी के बारे में। आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसकी स्थापना 15 जून 1909 को हुई। इसका मुख्यालय दुबई में है। इसके अध्यक्ष ग्रेग बार्कले हैं। आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 की मेजबानी भारत ने की। इसका सॉन्ग था दिल जश्न बोले। इसका शुभंकर था क्रिस्टोवर्स और इसकी विजेता टीम ऑस्ट्रेलिया रही। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराकर यह खिताब जीता। हाल ही में बी एन गोस्वामी का निधन हुआ है, वह कौन है? ए गायक, बी इतिहासकार, सी पत्रकार, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर है बी, यह एक इतिहासकार थे। इनका जन्म 15 अगस्त 1933 को हुआ और इनकी मृत्यु 17 नवंबर 2023 में हुई। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में किसे 2023 केनेथ बोल्डिंग पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आपके ऑप्शन हैं A David Barkin, B Bina Agarwal, C दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका आपका सही उत्तर है सी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, हाल ही में किस नदी पर सौर ऊर्जा से संचालित जहाज रामायण को चालित किया गया? आपके ऑप्शन है A Ganga, B Godavari, C Saryu, D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर है सी सरयू नदी। अयोध्या सरयू नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर अयोध्या है। दुनिया की सबसे लंबी क्रूज सेवा गंगा विलास है। दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर बिहार में बन रहा है।
क्वेश्चन नंबर पाँच, हाल ही में किस राज्य में अस्पतालों में ड्यूटी घंटों के दौरान ड्रेस कोड अनिवार्य कर दिया गया? आपके ऑप्शन है A Assam, B Tripura, C Mizoram, D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर है बी त्रिपुरा। त्रिपुरा के राजधानी है अगरतला। त्रिपुरा के सीएम है माणिक साहा। त्रिपुरा के गवर्नर है श्री नल्लू इंद्रसेना रेड्डी। त्रिपुरा को बांग्लादेश तीन ओर से घेरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने किसे सीनियर पुरुष टीम का नया मुख्य चयनकर्ता नियुक्त किया है? आपके ऑप्शन है A Shaheen Shah, B Babar Azam, C Inzamam ul Haq, D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर है सी इंजमाम उल हक। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता? आपके ऑप्शन है A Anchita Siana, B Sheynnis Palacios, C Manisha Rai, D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर है बी शैनिस प्लासियोस। देख सकते हैं आप यहाँ। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किस राज्य में निजी क्षेत्र में स्थानीय लोगों के लिए 75 परसेंट कोटा रद्द कर दिया गया है? आपके ऑप्शन है A Punjab, B Haryana, C Uttar Pradesh, D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर है बी हरियाणा। मैं आपको इसके बारे में कुछ जानकारी देती हूँ। 25 जनवरी 2022 को यह सूचित किया गया कि हरियाणा के लोगों को प्राइवेट जॉब्स में 75 परसेंट आरक्षण देंगे। अब यह कोटा रद्द कर दिया गया है। ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह कहा गया है कि कोई भी राज्य 50 परसेंट से ज़्यादा आरक्षण नहीं दे सकता, इसीलिए वर्तमान में यह कोटा रद्द कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व शौचालय दिवस कब मनाया गया? आपके ऑप्शन है ए 11 नवंबर, बी 15 नवंबर, सी 19 नवंबर, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर है बी 19 नवंबर।
चलिए बाकी ऑप्शंस के बारे में जानते हैं। 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया। 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाया गया। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में कॉन्डे नास्ट ट्रैवलर की सूची में एशिया में घूमने के लिए 2024 की भारत की सबसे अच्छी जगह कौन सी है? आपके ऑप्शंस हैं A Ahmedabad, B Mumbai, C Kochi, D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर है सी कोची। आप सभी जानते हैं कोची केरल में पड़ता है। मैंने आप सभी को पढ़ाया था भारतीय राज्य में तटीय सुरक्षा अभ्यास कवच कोची में आयोजित किया गया। यह कोची से माहे तक आयोजित किया गया था। कोची में ऑपरेशन समुद्रगुप्त भी चलाया गया था। यह ड्रग्स से संबंधित था। करंट अफेयर के लिए इतना ही। बढ़ते हैं हमारी जी ट्वेंटी की जानकारी की ओर। Question number A, G twenty शिखर सम्मेलन का सतारवां संस्करण कहाँ हुआ? आपका सही उत्तर है इंडोनेशिया। इसका सतारवां संस्करण इंडोनेशिया में हुआ। इसका अठारहवां संस्करण हमारे भारत में हुआ और इसका उन्नीसवां संस्करण ब्राज़ील में होगा। यह क्वेश्चन हाल ही में पूछा गया था। Question number next, G twenty का मुख्यालय कहाँ है? तो आप सबको बता दूं जी ट्वेंटी का कोई भी मुख्यालय नहीं है, यह आप याद रखिएगा। जी ट्वेंटी के सदस्यों में शामिल हैं। जी ट्वेंटी के सदस्यों में 19 देश और यूरोपियन संघ शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई? आपका सही उत्तर है New Delhi. Question number next, 2023 में भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी की पहली एंटी करप्शन कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित की गई? आपका सही उत्तर है गुरुग्राम। गुरुग्राम हरियाणा का एक जिला है। आज के लिए इतना ही, बाकी का हम कल पढ़ेंगे। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.